हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें और नए अपडेट्स।
प्रधान जी, आप समाजवादी पार्टी की तरफ से देखता हूँ हमेशा लगे रहते हैं, प्रचार प्रसार करते रहते हैं। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhileshyadav जी का एक वीडियो तेज़ी से वायरल हो रहा है। साइकिल चीलम ऐसा कुछ करके नारा है, कुछ क्या नारा है जरा आप बताइए।
हाँ हाँ, ये तो सही बात है महोदय, पत्रकार जी, आज़ाद भाई। ए, पूर्वांचल में भी तो साइकिल हावी हो गई है। पूर्वांचल में लहर इतनी करारी है, सीधे कहिए कि लहर बड़ी करारी, साइकिल पूर्वांचल में भी भारी, साइकिल पूर्वांचल से लेकर दाढ़ी पर भी भारी है।
दाढ़ी पर भी भारी है।
हाँ हाँ हाँ, साइकिल इतनी करारी लहर है समाजवादी पार्टी की कि साइकिल जो है दाढ़ी पर भी भारी हो गई है।
अभी कल ही के भारतीय जनता पार्टी के नेता से मेरी मुलाकात हुई, उन्होंने कहा कि आपके जो उत्तर प्रदेश के अध्यक्ष नरेश पटेल उत्तम जी जो आए हुए थे, जौनपुर में नौ सीट है, सब पर जीत रहे, लेकिन उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी के नेता ने कहा कि चार सीट निकाल ले बहुत हुए।
पार्टी जनता पार्टी के लोग केवल झूठ ही बोलना चाहते हैं, उनका बहुत बड़ी हताशा हो चुकी है, इनकी विदाई हो चुकी है उत्तर प्रदेश से, इसलिए घबरा घबरा करके बीजेपी के लोग आप आक्रमण कर रहे हैं।
अभी बीच में ही कैलाश सोनकर के ऊपर हमला हुआ था मछली शहर विधानसभा से, उनकी लड़की चुनाव लड़ रही रागिनी सोनकर जी, उस पर आप क्या कहेंगे?
रागिनी सोनकर एक पढ़ी लिखी डॉक्टर एम्स की एमबीबीएस लड़की है, वो इतनी हम यह मानते हैं कि पूरे यूपी में कम उम्र की लड़ने वाली प्रत्याशी है और मछली शहर से वो लगभग जीत चुकी है।
अभी आपके मड़ियाहूं विधानसभा से सपा प्रत्याशी सुषमा पटेल जी चुनाव लड़ रही हैं सपा से, उनका माहौल कैसा है?
उनका भी माहौल अच्छा है, वो भी जीत जाएंगी मड़ियाहूं से, वो भी तेज हैं, बहुत दमदार नेता है मड़ियाहूं की, वो भी साइकिल की सवारी अच्छी कर रही हैं, साइकिल जो है उनकी पहुंच जाएगी लखनऊ तक।
मड़ियाहूं में देखा जा रहा है पटेल, दो पटेल हैं, अपना दल यस के आर के पटेल और समाजवादी पार्टी से सुषमा पटेल। क्या आपको लगता है कि पटेलों का वोट सुषमा पटेल पाएंगे?
क्यों नहीं पाएंगे, सबसे अधिक तो देख रहे हैं सुषमा की तरफ ही है। उन लोगों के पटेलों में यह भी है कि कहीं हम लोग दो दल चले जाएं तो पता लगा कि हमारी प्रत्याशी सुषमा भी है ये और हमारे प्रत्याशी अपना दल की है, तो अपना दल में न जा कर के इसमें देख रहे हैं पटेल कि इसमें समाजवादियों का हाथ है और भाई अन्य जात के लोग इसमें जुड़ चुके हैं साइकिल पे, तो इन लोगों ने यह कह रहे हैं कि इतनी वोट दें, पटेल लोग का यह मानना है कि इतने अधिक वोट दे दिया जाए कि हराने के बाद भी सुषमा न हार सकें।
मुलायम सिंह यादव जी एक सोशल मीडिया पर उनका भी वीडियो वायरल हो रहा है, उन्होंने कहा कि हमारे दो बेटे चुनाव लड़ रहे हैं, उस पर आप क्या कहेंगे?
नहीं, ये तो सही है कहे हैं, लकी यादव की कहे हैं। तो पारसनाथ यादव जो हमारे रिश्ते से जुड़े रहे हैं वो आज नहीं है, वो एक पूर्वांचल के शेर माने जाते थे माननीय मंत्री स्वर्गीय पारसनाथ यादव जी। उनके बेटे लकी यादव चुनाव मल्हनी में दोबारा लड़ रहे हैं और लकी यादव को जिताने के लिए और लकी यादव को माननीय मुलायम सिंह, धरती पुत्र मुलायम सिंह यादव जी यह मानते हैं कि पारसनाथ यादव आज नहीं है, लेकिन पारसनाथ की जगह पर उनका पुत्र है तो पारसनाथ ही पैदा हुआ है, उसको जिताने के लिए वो कहे हैं, सही बात कहे हैं।
आपसे आखिरी सवाल है मेरा, मछली शहर विधानसभा से वर्तमान में विधायक जगदीश सोनकर थे, अभी उनका टिकट कट गया, जहां से रागिनी सोनकर जी को टिकट मिला हुआ है, लेकिन सूत्रों के हवाले सूचना आई है कि वो भारतीय जनता पार्टी ज्वाइनिंग कर लिए हैं, इस पर आप क्या कहेंगे?
अब इस पर हमके बहुत जानकारी तो नहीं है और न हमने कभी मंत्री जी से जगदीश सोनकर से बात भी किया है। हम समाजवादी के पक्के सिपाही सन बानवे से हैं, हम सन बानवे में कक्षा नौवीं या दस के छात्र रहे और हम तभी से जो है दस रुपये का वो सदस्यता ग्रहण किया था। माननीय जसवंता यादव जी ने हमको सदस्य बनाया था और हमने जो है तभी से सेक्टर प्रभारी, बूथ प्रभारी, प्रभारी, बूथ अध्यक्ष बने चले आ रहे हैं। तो अब यदि जगदीश माननीय जगदीश सोनकर को टिकट नहीं मिला तो उनको भी पार्टी में त्याग करनी चाहिए, क्योंकि चार चार बार विधायक रह चुके हैं, मुखिया हैं जो है प्रदेश के माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष akhileshyadav जी, यदि उन्होंने टिकट किसी कारण या किसी बात से नहीं दिए तो पार्टी का हम तो नहीं सुना जगदीश जी विरोध कर रहे होंगे। तो इसमें बढ़ चढ़ करके रागिनी सोनकर का माननीय मंत्री जगदीश सोनकर जी को, रागिनी सोनकर को जिताने में पूरा सहयोग करनी चाहिए। हम यह मानते हैं कि वो करते भी होंगे। कुछ लोग ऐसे लोग होते हैं, हो सकता है माननीय जगदीश सोनकर जी का जो राज्य मंत्री रह चुके हैं बुराई पैदा करते हों, लेकिन हम यह मानते हैं कि माननीय जगदीश सोनकर जी पार्टी के खिलाफ जो है कोई आवाज़ नहीं उठाएंगे।
धन्यवाद सर।